नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि बिल के विरोध के बीच सरकार ने बढ़ाया गेहूं पर एसएमपी। किसानों से जुड़े दो बिल को लेकर उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब में किसानों का प्रदर्शन जारी है। विपक्ष का कहना है कि इस दोनों बिल के पास हो जाने से किसानों के लिए निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य को केंद्र सरकार खत्म कर देगी। लेकिन सरकार ने रविवार को ही स्पष्ट कर दिया था कि कृषि मंडी और एमएसपी को खत्म नहीं किया जाएगा। बता दें कि सोमवार को संसद में किसानों को बड़ा सौगात देते हुए नरेंद्र मोदी सरकार ने गेहूं पर न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ा दिया है, जिसके तहत पचास रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाकर उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। मौसम विभाग के अनुसार 22 सितंबर तक बादल छाए रहने के साथ भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही वज्रपात की चेतावनी भी जारी की गई है। मौसम विभाग वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, इसका असर राज्य में देखने को मिल रहा है। विभाग के अनुसार दो दिन तक जारी रहेगा। शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया पर लगा ग्रहण। झारखंड हाई कोर्ट ने सोमवार को राज्य सरकार को तगड़ा झटका दिया है। हाई कोर्ट के अहम फैसले से राज्य के आरक्षित तेरह जिलों के हाई स्कूलों में सत्रह हजार पाँच सौ बहत्तर शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया पर ग्रहण लग गया है। बता दें कि हाई कोर्ट ने सत्रह हजार पाँच सौ बहत्तर शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया के लिए निकाले गए विज्ञापन को खारिज कर दिया है। झारखंड में तेरह सौ इक्कीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से पचास, चतरा तीन, देवघर चौवन, धनबाद एक सौ ग्यारह, दुमका बारह, Jamshedpur तीन सौ इकसठ, गढ़वा इकहत्तर, गिरिडीह पंद्रह, गोड्डा बत्तीस, गुमला पंद्रह, हजारीबाग एक सौ इकतालीस, जामताड़ा उन्नीस, खूंटी तीन, कोडरमा अठारह, लातेहार सोलह, लोहरदगा चालीस, पाकुड़ अट्ठाईस, सिमडेगा दस, पलामू बीस, रामगढ़ तैंतालीस, रांची एक सौ छिहत्तर, साहेबगंज तेरह, सरायकेला खरसावां चौंतीस, पश्चिमी सिंहभूम से छत्तीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बहत्तर हज़ार छः सौ तिहत्तर है, जबकि अंठावन हज़ार पाँच सौ तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और छः सौ छब्बीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचपन लाख साठ हज़ार एक सौ पाँच है, जबकि चौवालीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ बीस लोग स्वस्थ हुए और अट्ठासी हज़ार नौ सौ पैंसठ की मृत्यु हो गई। झारखंड में सोमवार को आठ की मौत हुई है, जो जमशेदपुर व धनबाद से तीन तीन, देवघर व रांची से एक एक की मौत हुई है। सोमवार को पंद्रह सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तैंतीस सौ नब्बे, पूर्वी सिंहभूम पच्चीस सौ उन्नीस, धनबाद नौ सौ पैंसठ, कोडरमा आठ सौ चौरासी, हजारीबाग छः सौ तिहत्तर, सरायकेला छः सौ इकतीस, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ तीस, गुमला चार सौ सोलह, बोकारो तीन सौ इक्यासी, रामगढ़ तीन सौ पचपन, सिमडेगा तीन सौ दस, चतरा तीन सौ छः, गिरिडीह दो सौ अस्सी, लोहरदगा दो सौ उनसठ, खूंटी दो सौ अंठावन, लातेहार दो सौ इक्कीस, दुमका दो सौ दो, देवघर एक सौ पंचानवे, गोड्डा एक सौ चौरासी, पलामू एक सौ बयासी, गढ़वा एक सौ चौवन, साहेबगंज एक सौ बारह, जामताड़ा एक सौ पाँच, पाकुड़ से बानवे मरीज फिलहाल राज्य में एक्टिव हैं।
आरआरबी एनटीपीसी आवेदन स्थिति के लिए लिंक सक्रिय। रेलवे भर्ती बोर्ड ने आरआरबी एनटीपीसी आवेदन की स्थिति जांच के लिए 21 सितंबर से लिंक एक्टिवेट कर दिया है। बता दें कि इस लिंक को आरआरबी कोलकाता, आरआरबी सिकंदराबाद अन्य सहित क्षेत्रीय वेबसाइटों की आधिकारिक साइटों पर सक्रिय किया गया है। बता दें कि अभ्यर्थी 30 सितंबर तक अपने आवेदन की स्थिति जांच कर सकते हैं, जिसके लिए 15 दिसंबर से परीक्षा के आयोजन की जाएगी। देवघर से शुरू होगी रांची, कोलकाता और दिल्ली के लिए विमान सेवा। झारखंड के देवघर एयरपोर्ट से नवंबर 2020 में हवाई सेवा शुरू होगी। शुरू में तीन कंपनियां रांची, कोलकाता और दिल्ली के लिए विमान सेवा शुरू करेगी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एविएशन कंपनियों के साथ बातचीत शुरू कर दी है। बताया जाता है कि शुरुआती दौर में देवघर से रांची, कोलकाता और दिल्ली के लिए हवाई सेवा शुरू करने की तैयारी चल रही है। बता दें कि पहले फेज में स्पाइस जेट, गो एयर और इंडिगो जैसी कंपनियां हवाई सेवाएं देगी। चार जिलों के सहायक पुलिसकर्मी लौटे वापस, टूटा सब्र का बंद। रांची के मोराबादी मैदान में अस्थायीकरण की मांग को लेकर 12 सितंबर से आंदोलन कर रहे 12 जिला के सहायक पुलिसकर्मी का सब्र का बंद अब टूटता दिख रहा है। इसमें चाईबासा, दुमका, खूंटी व चतरा चार जिले के पुलिसकर्मी वापस चले गए हैं। हालांकि आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों ने इस संबंध में कहा है कि उन लोगों का इग्नू का परीक्षा है, इसलिए वे, वे लोग वापस गए हैं। परीक्षा समाप्त होते ही आंदोलन चलता रहा तो वे फिर से आंदोलन में सम्मिलित हो जाएंगे। विधानसभा में गूंजा सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज का मामला। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन विपक्षी दल भाजपा के विधायकों ने सदन की कार्यवाही शुरू होने से पहले झारखंड लैंड म्यूटेशन बिल को रद्द करने समेत अन्य मांगों को लेकर सदन के बाहर धरना दिया। बता दें कि विधानसभा में सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज का मामला गूंजता रहा। कोरोना संकट के बीच झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र तीन दिनों के लिए आयोजित किया गया है। इस दौरान स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने सदस्यों से सदन चलाने में सहयोग करने का आग्रह किया। जैक ने बनाया नब्बे हजार परीक्षार्थियों के लिए 600 परीक्षा केंद्र, परीक्षा दुर्गा पूजा से पहले। राज्य में मदरसा, माध्यमिक, इंटरमीडिएट व वोकेशनल समेत मैट्रिक व इंटरमीडिएट संपूरक परीक्षा के लिए 600 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। बता दें कि इन परीक्षाओं में लगभग नब्बे हजार परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। जैक ने परीक्षाओं के आयोजन को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से अनुमति मांगी थी। बता दें कि पूर्व में इन परीक्षाओं के आयोजन के लिए लगभग डेढ़ सौ परीक्षा केंद्र होते थे, पर कोरोना संकट के बीच इस वर्ष संख्या बढ़ाकर 600 कर दी गई है। जैक की रिपोर्ट के आधार पर शिक्षा विभाग जल्द ही परीक्षा के संबंध में निर्णय ले सकता है। परीक्षा दुर्गा पूजा से पहले ली जा सकती है। उधर स्क्रूटनी के लिए सत्ताईस सौ आवेदन मिले हैं, जिस पर जांच प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
ट्रांसजेंडरों और दिव्यांगों को भी मिलेगा एक रुपये किलो राशन। झारखंड सरकार के खाद्य सुरक्षा योजना के तहत ट्रांसजेंडरों को भी जोड़ा गया है। इस योजना के तहत उन्हें भी प्रति माह एक रुपये की दर से पाँच किलो अनाज दिया जाएगा। बता दें कि राज्य में यह पंद्रह नवंबर से शुरू होगी। ट्रांसजेंडरों के साथ चालीस फ़ीसदी से अधिक दिव्यांगों को भी इस योजना का लाभ मिलेगा। इस योजना के लाभुकों को हरे रंग का राशन कार्ड दिया जाएगा। ऑनलाइन शिक्षा से सत्तर प्रतिशत बच्चे वंचित। कोरोना काल में ऑनलाइन शिक्षा जरूरी बन गई है। प्राइवेट स्कूलों के साथ साथ सरकारी विद्यालयों के बच्चों को भी डिजिटल शिक्षा प्रणाली से जोड़कर उन्हें बेहतर बनाने के प्रयास जारी है। बता दें कि लॉकडाउन के बाद से शुरू हुई यह सेवा सरकारी विद्यालयों में रफ्तार नहीं पकड़ पा रहा है। वर्तमान में करीब सत्तर फ़ीसदी बच्चे अब भी इस सिस्टम से दूर हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार इसके कई कारण हैं। इसमें सबसे प्रमुख कमजोर नेटवर्क व बच्चों के पास एंड्रॉयड मोबाइल की उपलब्धता में कमी बताया गया है। स्कूलों में पेयजल, शौचालय और सफाई का हो पुख्ता इंतजाम। रामगढ़ डीसी। लॉकडाउन के दौरान सरकारी विद्यालयों में शिक्षण का कार्य बंद है, लेकिन विद्यालय भवनों की स्थिति जर्जर न हो, इस पर प्रशासन का पूरा ध्यान है। सोमवार को डीसी संदीप सिंह ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने कहा कि विद्यालय भवन में पेयजल, शौचालय और साफ सफाई के पुख्ता इंतजाम होनी चाहिए। झारखंड में सोमवार तक कुल उनचास सौ पंद्रह पुलिस पदाधिकारी व कर्मी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से पैंतालीस सौ पंद्रह पुलिस पदाधिकारी व कर्मी स्वस्थ भी हो चुके हैं। बता दें कि राज्य में फिलहाल तीन सौ अठासी पुलिस पदाधिकारी व कर्मी संक्रमित हैं। विधानसभा में खाद कालाबाजारी और टेंडर की प्रक्रिया का मुद्दा उठा। झारखंड विधानसभा में सोमवार को पच्चीस सौ चौरासी दशमलव आठ दो करोड़ का पहला अनुपूरक बजट पास हो गया। विधायक विनोद सिंह के कटौती प्रस्ताव पर वाद विवाद और विपक्ष के वॉकआउट के बाद अनुपूरक बजट पास हुआ। इससे पहले चर्चा के दौरान खाद की कालाबाजारी से टेंडर की प्रक्रिया पर सवाल उठे। बता दें कि विधायक प्रदीप यादव ने बताया कि सरकार की मंशा सही है, लेकिन उसका फल नहीं मिल पा रहा। जिसने यूरिया में लूटा उसे ही कंपोस्ट खाद देने की जिम्मेदारी दे दी गई है। आज रांची के छह जगहों पर लिया जाएगा जांच का सैंपल। रांची के छह स्थानों पर आज कोरोना जांच के लिए सैंपल लिए जाएंगे। इसके लिए स्टैटिक टेस्टिंग सेंटर बनाए गए हैं। बता दें कि लोगों को यहां सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक अपना सैंपल दे सकेंगे। इन छह जगहों पर बनाए गए हैं सेंटर। जिला स्कूल शहीद चौक, स्वागत hall Harmu, Ram Lakhan Singh Yadav college Kokar, Doranda college Doranda, Jagannath club Dhurwa, Tarun Vikas Madhya Vidyalaya Mahadev Toli Chutiya में बनाए गए हैं। विधानसभा में आज सरना धर्म कोड बिल लाएगी सरकार। झारखंड सरकार मंगलवार को विधानसभा में सरना कोड बिल लेकर आएगी। सरना कोड बिल को झारखंड विधानसभा से पास कराकर इसे केंद्र सरकार की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। इसकी जानकारी वित्त व खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने दी है। बता दें कि सोमवार को सदन की कार्यवाही खत्म होने के बाद विधानसभा परिसर में उन्होंने कहा कि राज्य सरकार मंगलवार को सरना धर्म कोड बिल लाने जा रही है।
सरकार के धैर्य की परीक्षा न ले Hemant Soren. मुख्यमंत्री ने आशंका जाहिर करते हुए कहा है कि सहायक पुलिसकर्मी को उकसाया जा रहा है, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का षड्यंत्र हो रहा है। सकारात्मक बातचीत होने के बाद घोषणा से पहले sahayak police न जाने क्यों आक्रोशित हो जाते हैं। उनकी उदंड हरकतों के कारण पुलिस को मजबूर होना पड़ा है। उन्होंने आग्रह किया है कि कोई भी सरकार की सहनशीलता की परीक्षा न ले। सीएम ने कहा है कि यह संवेदनशील सरकार है, सभी की बातें सुनने का दायित्व निभाती है। चंद्रेश गर्ल्स हॉस्टल के मालिक ने छह महीने का किराया माफ किया। कोरोना संक्रमण काल में लालपुर के वर्धमान कंपाउंड स्थित चंद्रेश गर्ल्स हॉस्टल के मालिक शैलेश कुमार साहू ने छात्राओं को बड़ी राहत दी है। उन्होंने अपने हॉस्टल में रहने वाली करीब पचास छात्राओं का छह महीना का किराया माफ कर उनके चेहरे पर मुस्कान बिखेर दी है। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि कोरोना के कारण सभी की आर्थिक स्थिति खराब है, ऐसे में कमरे का किराया लेना उचित नहीं होगा। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में विभिन्न विषयों में अनुबंध शिक्षक व गेस्ट फैकल्टी की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत सत्रह विषयों में अनुबंध शिक्षक और कॉमर्स में गेस्ट फैकल्टी के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन विश्वविद्यालय की आधिकारिक website D S P M U Ranchi dot A C dot in पर पाँच अक्टूबर शाम पाँच बजे तक दे सकते हैं। बिहार की तर्ज पर झारखंड में होमगार्ड जवानों को नहीं मिलेगी सुविधाएँ। झारखंड के होमगार्ड जवानों को बिहार की तर्ज पर सुविधाएँ नहीं मिलेगी। राज्य सरकार के गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इस आज की जानकारी विधानसभा को दे दी है। बता दें कि भाजपा विधायक किशुन कुमार दास ने होमगार्ड जवानों के संबंध में विधानसभा में सवाल पूछा था कि क्या झारखंड में भी होमगार्ड जवानों को बिहार की तर्ज पर वेतन सहित अन्य सुविधाएँ मिलेंगी। इस सवाल के जवाब में राज्य सरकार ने स्पष्ट किया है कि बिहार सरकार की तर्ज पर होमगार्ड जवानों को भविष्य निधि योजना, कर्मचारी योजना आदि अन्य योजनाओं का लाभ देने का कोई प्रस्ताव सरकार के पास विचाराधीन नहीं है। बता दें कि होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के राजीव कुमार तिवारी ने सरकार के जवाब के विरोध में आंदोलन की चेतावनी भी दी है। शहीद पुलिसकर्मियों की संख्या छिपाती है झारखंड सरकार। झारखंड सरकार शहीद पुलिसकर्मियों की संख्या छिपाती है। विधानसभा में सोमवार को रखी गई नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट से इसका खुलासा हुआ है। बता दें कि रिपोर्ट में साफ साफ लिखा हुआ है कि बुलेट प्रूफ जैकेट और हेलमेट की कमी के कारण गोलियों से जख्मी या मृत जवानों का आंकड़ा संकलित नहीं किया गया है। सीएजी ने यह निष्कर्ष पुलिस आधुनिकीकरण की जाँच रिपोर्ट के आधार पर निकाला है। बता दें कि यह वित्तीय वर्ष 2013 से लेकर 31 मार्च 2018 को खत्म हुए वित्तीय वर्ष के आंकड़ों पर आधारित है। 200 करोड़ घोटाले की जाँच के लिए धनबाद पहुँचे एसीबी डीएसपी। धनबाद नगर निगम में चौदहवें वित्त आयोग की योजना में लगभग 200 करोड़ रुपए के घोटाले की जाँच तेजी हो गई है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के डीएसपी अशोक कुमार सोमवार को जाँच के लिए नगर निगम पहुँचे। उन्होंने नगर आयुक्त से मिलकर फाइलों की जानकारी ली है। बता दें कि इस मामले में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एसीबी जाँच का आदेश दिया था।
अन्नदाता आत्मनिर्भर होंगे तो देश होगा आत्मनिर्भर, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत के लिए जरूरी है कि हमारे अन्नदाता आत्मनिर्भर हो। दास ने सोमवार को कहा कि कृषि क्षेत्र का व्यापक विकास हो। भारत जैसे कृषि प्रधान देश में आज़ादी से आज तक कृषि क्षेत्र में जो प्रयोग हुआ है उसके परिणाम सामने आए हैं। देवघर में चौदहवें वित्त के कार्यों की समीक्षा हुई। देवघर डीसी कमलेश्वर प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में सोमवार को खाद्य सुरक्षा, मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना एवं चौदहवें वित्त आयोग एवं जिला समन्वय समिति द्वारा किए जा रहे कार्यों के संबंधित समीक्षा बैठक समाहरणालय सभागार में आयोजित की गई। इस दौरान उपायुक्त द्वारा जानकारी दी गई कि झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत देवघर जिले में सड़सठ हजार आठ सौ छियालीस लाभुकों का चयन किया जाना है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। थैंक।